जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों welcome back to my channel. आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वर्ष यानी कि इस सत्र में बच्चों के लिए जो स्वेटर है, यूनिफॉर्म है, जूता मोजा है, बैग है, उनके लिए जो धनराशि पहले सीधे एसएमसी खातों में आती थी, अब वो एसएमसी खातों में ना आकर सीधे उनके माता-पिता या अभिभावकों के अकाउंट में जानी है और उसके लिए dbt का कार्य ज़ोर शोर से चल रहा है। हम प्रेरणा dbt ऐप पर लगातार बच्चों को अपलोड कर रहे हैं, उनका डेटा वेरीफाई कर रहे हैं। उसी क्रम में कल एक आदेश जारी हुआ है 18 अक्टूबर 2021 को, जो कि मैं आपको पूरा आदेश भी दिखा दूंगी। साथ ही कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दिए गए हैं। ये इंस्ट्रक्शन आदेश के फॉर्म में नहीं है, ग्रुप में डिस्प्ले किए जा रहे हैं, ग्रुप में वायरल हो रहे हैं। और ये ब्रेकिंग न्यूज़ इतनी ज़्यादा ब्रेकिंग है कि आज छुट्टी वाले दिन भी ऑफिसेस में काम हो रहा है, बीआरसी खुले हुए हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है। बच्चों का डेटा आज ही वेरीफाई होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ जिन बच्चों का नहीं हो पाएगा उन बच्चों के खातों में धनराशि पहुंचना मुश्किल हो जाएगी। इसलिए पूरी न्यूज़ और आदेश को ध्यान से देख। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले उस सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो ये जो रिसेंट आदेश अभी जारी हुआ है जिसमें कहा गया है, विषय दिया गया है कि शैक्षिक सत्र 2021-22 में निःशुल्क यूनिफॉर्म, स्वेटर, स्कूल बैग एवं जूता मोजा क्रय से संबंधित धनराशि dbt के माध्यम से सीधे छात्र छात्राओं के माता-पिता अभिभावकों के खातों में हस्तांतरित किए जाना है। और ये दिनांक 18 अक्टूबर 2021 का आदेश है। इसमें स्पष्ट बताया गया है कि अध्ययनरत छात्र छात्राओं के उपयोग हेतु उपलब्ध कराए जाने वाले निःशुल्क यूनिफॉर्म, स्वेटर, स्कूल बैग, जूता मोजा के स्थान पर इन सामग्रियों के क्रय से संबंधित धनराशि dbt के माध्यम से सीधे छात्र छात्राओं के माता-पिता अभिभावकों के बैंक खाते में हस्तांतरित करने हेतु तैयारी किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। इस क्रम में महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश दिनांक 23 सितंबर 2021 के आदेश क्रमांक के अनुसार निम्न निर्देश दिए गए थे और अपेक्षा की गई थी कि व्यापक प्रचार प्रसार कर सुनिश्चित किया जाए कि शत प्रतिशत छात्र छात्राओं के माता-पिता अभिभावक का बैंक खाता आधार से सीडेड और सक्रिय हो ताकि dbt की धनराशि उनके आधार से सीडेड बैंक खातों में भेजी जा सके। छात्र छात्राओं के माता-पिता अभिभावकों को तत्काल सूचित किया जाए कि यदि उनका बैंक खाता जो आधार से सीडेड है उस बैंक खाते में गत दो माह के अंदर कोई ना कोई लेन देन किया जाना आवश्यक है। यह हमको अपने अभिभावकों को भी सूचित करना है, जो हमारे विद्यालय में बच्चे पढ़ते हैं उनके माता-पिता अभिभावकों को लगातार ये सूचित करते रहना है कि दो महीने के अंदर कोई ना कोई ट्रांजैक्शन उसमें ज़रूर किया जाए, तभी धनराशि उनके खातों में पहुंच पाएगी। उपर्युक्त के परिप्रेक्ष्य में आपसे पुनः अपेक्षा है कि अपने जनपद के समस्त खंड शिक्षा अधिकारियों के माध्यम से विद्यालयों के अध्यापक और प्रधानाध्यापकों को निर्देश निर्देशित करें कि वे अपने स्तर से छात्र छात्राओं के माता पिता अभिभावकों को तत्काल अवगत कराएँ कि उनका बैंक खाता आधार से सीडेड हो। यहाँ ये बहुत आवश्यक है कि सभी अभिभावकों का माता पिता का बैंक खाता आधार से लिंक्ड हो, तभी धनराशि का हस्तांतरण उनके अकाउंट में हो पाएगा। हम सभी अध्यापकों को ये ध्यान देना है कि सभी पेरेंट्स के जो भी खाते हैं वो आधार से लिंक हों और यदि उनको नहीं पता कि आधार से लिंक है कि नहीं तो उसके लिए भी एक बहुत ही आसान सा तरीका है। पेरेंट्स अपने घर के नज़दीक जो भी जनसेवा केंद्र है वहाँ पर जाकर इसका पता कर सकते हैं। वो थोड़े से रुपए का ट्रांजेक्शन करें, जैसे कि मान लीजिए सौ रुपये जमा किया और सौ रुपये ही निकाला। यदि आधार से लिंक होगा तो वो भी पता चल जाएगा और यदि नहीं होगा तो वो भी पता चल जाएगा। और यदि आधार से लिंक नहीं है तो पेरेंट्स तुरंत बैंक में जाकर अपने खाते को आधार से लिंक करने का प्रोसेसिंग शुरू करवा दें। तो ये तो है वो आदेश जो कि कल पारित हुआ है और इस आदेश के क्रम में अब ऐसा लग रहा है बच्चों के पेरेंट्स के खाते में अब पैसा आना शुरू हो जाएगा। और इसके बाद जो मैं आपको दिखा रही हूँ उससे इस बात को और बल मिलने वाला है कि खाते में जल्दी ही पैसा ट्रांसफ़र होने वाला है। चलिए देखते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर है कि जो भी काम अभी हम dbt पर कर रहे थे उसके लिए लगभग आज समझ लीजिए आज का लास्ट डे उन्होंने कहा है। इसके बाद जो भी डेटा हम भेजेंगे या अपलोड करेंगे वो बीईओ के पास नहीं जाएगा, रोक दिया जाएगा शाम पाँच बजे तक। ये आप देख सकते हैं ये आया हुआ है कि सभी बीएसए बीईओ ध्यान दें, अध्यापक स्तर से बीईओ स्तर पर आने वाला डाटा अब रोक दिया गया है। हालाँकि ऐप यूज़ करने में कोई समस्या नहीं होगी, यानी कि ऐप पर जो आप काम कर रहे हैं वो चलता रहेगा, जिसके फलस्वरूप बीईओ लॉगिन पर उपलब्ध मोर देन वन गार्जियन की सूची फिक्स हो गई है। अतः कल शाम पाँच बजे से पहले बीईओ, यानी कि ये कल का था, आज शाम समझिए इसको, आज शाम पाँच बजे से पहले बीईओ लॉगिन पर उपलब्ध पूरा डाटा वेरीफाई करते हुए बीएसए लॉगिन पर भेजना सुनिश्चित करें और बीएसए द्वारा उक्त को वेरीफाई करते हुए बैच बनाने हेतु वेरीफाई कर दिया जाएगा। यानी कि आज शाम पाँच बजे तक बीईओ जो भी डाटा बीएसए लॉगिन पर भेज देंगे वही डाटा आगे वेरीफाई हो पाएगा। इसलिए यदि कोई भी बच्चे का डाटा रह गया है तो उसे तुरंत वेरीफाई करते हुए बीईओ के लॉगिन पर भेजें ताकि वो बीएसए के लॉगिन पर भेज पाएँ। कल शाम यानी कि आज शाम पाँच बजे पोर्टल बंद कर दिया जाएगा, ध्यान दीजिएगा। आज शाम पाँच बजे पोर्टल बंद कर दिया जाएगा और यह प्रकरण अत्यंत गंभीरता से लें। Rohit Tripathi, additional project director SSA, यानी कि सर्व शिक्षा अभियान।
इसी आदेश के क्रम में मैं आपको एक खंड विकास क्षेत्र का ये ग्रुप का मैसेज दिखा रही हूँ, जो कि खंड शिक्षा अधिकारी ने आज छुट्टी वाले दिन भेजा है।
ये देखिए काम कितना ज़ोर शोर से चल रहा है। समस्त एआरपी, एनपीआरसी, शिक्षक, संकुल प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक विकास खंड का नाम है यहाँ पर। यहाँ के जो एबीएसए यानी कि खंड शिक्षा अधिकारी बीईओ ने आज भी बीआरसी को खोला हुआ है, वहाँ पर टीम उपस्थित है। कृपया ध्यान दें। dbt फीडिंग से संबंधित समस्त समस्याओं के निराकरण एवं प्रगति समीक्षा हेतु बीआरसी पर समस्त स्टाफ उपस्थित है। आप इस प्रकरण की गंभीरता इसी बात से लगा सकते हैं कि आज छुट्टी वाला दिन है, तो फिर भी बीआरसी पर समस्त स्टाफ उपस्थित है और उन आप सभी को निर्देशित किया जाता है। अतः आप सभी को निर्देशित किया जाता है कि आप सभी आज साढ़े पाँच बजे तक अपने मोबाइल फ़ोन ऑन रखें। अपनी समस्याओं को आप व्हाट्सएप ग्रुप पर भी रख सकते हैं। यदि कोई समस्या आ रही है बच्चों के डेटा वेरीफाई करने में तो समस्याओं को ग्रुप पर भी रख सकते हैं और जो बीआरसी में टेक्निकल टीम है वो भी इस काम में लगी हुई है, तो उनसे भी संपर्क किया जा सकता है। विशेष समस्याओं के लिए बीआरसी की टेक्निकल टीम से संपर्क कर सकते हैं। तो यदि कोई भी समस्या आ रही है तो हमें ये नहीं सोचना है कि समस्या आ रही है अब कैसे करें, हमें उस समस्या का समाधान तुरंत बीआरसी से लेना है और बच्चों का डेटा वेरीफाई करके आज शाम पाँच बजे से पहले पहुंचाना है, ताकि शत प्रतिशत बच्चों को यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूता, मोजा आदि की जो क्रय धनराशि है वो उनके माता-पिता और अभिभावकों के खातों में पहुंचाई जा सके। तो ये था आज तक का सबसे बड़ा अपडेट और लेटेस्ट न्यूज़। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.